Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.
क्या भारत में बजट की खबरों के नीचे फार्मर्स का शोर कुछ दिनों के लिए दबेगा? अगर दबेगा तो कब तक? इसके साथ साथ बातचीत होगी बर्मा या म्यांमार में एक और फौजी बगावत, आंग सान सू की की हुकूमत को फिर पलटा दिया गया। और आज का मुद्दा न्यूज़ टॉक में बिला तकल्लुफ़ में आप मेरे साथ सुनेंगे इस हवाले से भी कि अमेरिका क्या कहता है बर्मा म्यांमार के इस रीसेंट कू के सिलसिला में। उधर इमरान खान का पाकिस्तान में ये एक शो शुरू हो रहा है, आपका वज़ीर आज़म आपके साथ, तो क्या ये उनका शो उनकी सियासी शोबदाबाजी होगी? इस पे कुछ बातचीत होगी। टोरंटो का भी बजट आ गया, टोरंटो सिटी हॉल का, उस पर मैं थोड़ी सी बातचीत करूंगा। सबसे पहले हम आज का अहम मुद्दा लेते हैं, भारत का बजट और फार्मर्स। भारत के इस बजट में एग्रीकल्चर सेक्टर की बहुत बात की गई है। फार्मर्स प्रोटेस्ट जो चल रहे हैं उनके कॉन्टेक्स्ट में ये बजट बहुत ही मानी रखता है। इस बजट पर एक नज़र डालने से पहले मैं चाहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का एक वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करूं और इस वीडियो क्लिप में कुछ झलकियाँ भारत की फाइनेंस मिनिस्टर की भी हैं जिन्होंने ये बजट पार्लियामेंट में पेश किया। देखते हैं वीडियो क्लिप।
देश में एग्रीकल्चर सेक्टर को मजबूती देने के लिए, किसानों की आय बढ़ाने के लिए इस पर बजट में बहुत जोर दिया गया है, कई प्रावधान किए गए हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और ज्यादा ऋण मिल सकेगा। देश की मंडियों को यानी एपीएमसी को और मजबूत करने के लिए, सशक्त करने के लिए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से मदद का प्रावधान किया गया है। ये सब निर्णय ये दिखाते हैं कि इस बजट के दिल में गांव है, हमारे किसान हैं।
एमएसएमई सेक्टर को गति देने के लिए, रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए इस बार एमएसएमई सेक्टर का बजट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से ज्यादा कर दिया गया है। साथियों, ये बजट आत्मनिर्भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा है जिसमें देश के हर नागरिक की प्रगति शामिल है।
The big question is, you know, we have heard a lot of talk, when will we see action and results? If you look at previous budget years and previous budget speeches, uh, there has been a complete failure to fulfill what has been announced. There is, for example, a very high uh, reliance on disinvestment, but in fact, the government has failed to meet its disinvestment targets every year for the last six years.
जो दो खास मुद्दे देश के सामने हैं वो है कि डिफेंस और एग्रीकल्चर, कृषि और हमारी सीमाओं पे सुरक्षा करना। डिफेंस बजट की कोई बढ़ोतरी नहीं हुई और एग्रीकल्चर में इन्होंने कोई स्कीम नहीं दी। हालांकि आंकड़े दिए हैं और आंकड़ों के आधार पे ये कहते हैं कि किसान खुश है, लेकिन किसान तो आंदोलन पे बैठा हुआ है, तो आंकड़ों से कोई आंदोलन तो नहीं खत्म होगा।
भारत के 135 करोड़ जनता की अपेक्षाओं और आकांक्षाओं को ध्यान में रख करके एक विकासोन्मुख और व्यावहारिक बजट प्रस्तुत करने के लिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय वित्त मंत्री जी का हृदय से अभिनंदन करता हूं।
जैसा कि आप इस बजट की खबरों के कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर पर बहुत जोर दिया गया है और जाहिर है इसकी बात जुड़ी हुई है इस वक्त फार्मर्स प्रोटेस्ट के हवाले से। फार्मर्स प्रोटेस्ट दो महीने से ज़्यादा हो गए हैं, चल रहे हैं सिंघू बॉर्डर पर और बहुत सारे कंसर्न भी हैं, उनके बहुत सारे मुतालबे सुनने के लायक भी हैं, मगर वो जिस तरह स्ट्रेच कर गया है फार्मर प्रोटेस्ट और जिस तरह इंसुरक्शन और टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हुई हैं भारत के कॉन्स्टिट्यूशन डे पर, रिपब्लिक डे पर, वो एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है। उस समय ख्याल था कि जितना बड़ा आ, ये कदम उठाया गया टेररिस्टों की तरफ से, उसके बाद क्रैक डाउन होगा, लेकिन भारत की सरकार की प्रेफरेंस थोड़ी सी मुख्तलिफ रही। उन्होंने डेमोक्रेटिक प्रोसेस पर तरजीह दी, यूँ लगता है, या अंदर की पॉलिटिक्स क्या है उसके बारे में भी मैं कुछ कमेंट्री पहले कर चुका हूँ। आप भी समझते हैं कि ये एक मुश्किल खेल है, लेकिन इस बजट में फार्मर्स के इश्यूज़ के हवाले से और एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से बहुत ज़्यादा फोकस किया गया। तो मिस्टर राकेश टिकैत जी इस पर क्या कहते हैं वो मैं तो अभी आपको दिखाता हूँ आधे मिनट में, मगर दिखाने से पहले भी मैं तबसरा करूँगा कि बात यह है कि इस वक्त जो प्रोटेस्ट अभी भी जारी हैं, क्या इस बजट के बाद जो इस तरह की फ़ज़ा बन सकेगी कि ये प्रोटेस्ट माइल्ड हो सकें और किसान अपने घरों को जा सकें? पहले देखते हैं मिस्टर राकेश टिकैत जी क्या कहते हैं, फिर मैं कुछ थोड़ी सी कमेंट्री करूंगा इस वीडियो क्लिप के बाद।
बजट से देखते हैं क्या है, क्योंकि प्रधानमंत्री और सरकारें किसानों का नाम ले रही है, किसान आंदोलनरत है, किसान सड़कों के ऊपर है, तो बजट में तो होना चाहिए। अगर अब भी बजट में नहीं होगा तो क्या जीरो पर बजट जाएगा? बिल्कुल भी। हमको ये है कि डायरेक्ट कैसे उनका फायदा हो सकता है। फसलों के रेट से अब किसान का भला नहीं हो सकता। अब भला होगा कि जिस हिसाब से मार्केट बढ़ रही है उसी हिसाब से मार्केट के हिसाब से ही किसानों के फसलों के रेट भी बढ़े। एक बड़ा सवाल है, वो रेट नहीं बढ़ पा रहे तो दूसरे तरह से कैसे उनकी मदद हो सकती है किसान की? वो सस्ता कर्जा देकर हो सकती है, उनको इक्विपमेंट फ्री और कम पैसों में देकर हो सकती है सब्सिडी, उनको डायरेक्ट दे। उनको बिजली जैसी एक सुविधाएं है वो उसको फ्री दे। अगर कोई डीजल से खेती कर रहा है वो उसको दे। जो छोटा किसान है, जो एक एकड़ का, आधा एकड़ का, दो एकड़ का, तीन एकड़ का, बड़े किसान की बजाय उसको छोटे किसान को ज्यादा प्रायोरिटी उसको दे। वो कितने लोग उसमें मेंबर हैं, अगर कोई छोटा किसान है तो उसको ज़्यादा फैसिलिटी हमको देनी चाहिए, इक्विपमेंट हो या किसी भी तरीके हो, या उसको पानी की सुविधा कंटिन्यू उसको पानी उसको फ्री मिले, तो उसको ज़्यादा बेनिफिट सरकार को देना चाहिए।
और जहाँ तक कि आप लोगों की मांगे हैं बिल को वापस लेने की, सब्सिडी वो लगातार रहेंगी।
वो तो रहे जिस मांग से हमारे डेढ़ सौ से ज़्यादा ज़्यादा लोग जो शहीद हो गए हमारे, तो जिस कोज के लिए आए हैं किसान ऐसे कैसे चला जाएगा? हमारा है कि बिल वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं है।
जिस हिसाब से पुलिस लगातार बनी हुई है, लोग।
आप बनी रहने तो पुलिस तो बनती है, पुलिस थोड़ा बनती है तो सरकार की पॉलिसी होती है।
भारत बजट के कॉन्टेक्स्ट में किसान प्रोटेस्ट के जो सबसे बड़े लीडर अब तक मीडिया पर सामने आए हैं राकेश टिकैत जी, आपने उनकी बातचीत सुनी, आपने गौर किया होगा कि वो ज़रा टोन डाउन हैं, बहुत फ्रेश भी दिख रहे हैं और एक खुद नेता के तौर पर सामने उभर रहे हैं।
चूँकि जो हमने भारत के पार्लियामेंट पे अटैक के बाद, पार्लियामेंट से ज़्यादा मैं कहूँगा इनफैक्ट लाल किला पर, जो लाल किला इनफैक्ट पार्लियामेंट का कॉन्स्टिट्यूशन का ही एक सिंबल है, उस पर अटैक के बाद जो उनकी हालत थी और जो चार बूंद आंसू के बहे थे बकौल उनके साथी मिस्टर यादव के मुताबिक, तो इस पर बहुत सारा तबसरा इस वक्त भारत के मीडिया पर हो रहा है कि क्या है वो चार बूंद जो थे वो उतने बड़े जो टेररिस्ट एक्ट के जो किसानों में कुछ मिले हुए थे लोग जिन्होंने वो किया, उसको टोन डाउन करने के लिए थे। अब तक की जो भारत की सूरत हाल है वो ये है कि वाकई ही उन चार आंसू के बूंदों ने वो सूरत हाल डिसॉल्व कर दी, अदरवाइज तो बहुत बड़ा क्रैक डाउन डिज़र्व करते थे ये सारे के सारे लोग जिन्होंने लॉलेसनेस की इंतहा की थी। लेकिन वाकई उनके चार बूंद आंसू जो हैं वो काम आए और अब वो बहुत फ्रेश दिख रहे हैं और बातचीत कर रहे हैं और टोन डाउन भी हैं। आज की इस गुफ्तगू में अगले घंटे क्या उनका एटीट्यूड होगा, कल के रोज़ क्या होगा, कुछ पता नहीं, कल कहाँ से कमक आती है, चीन से या पाकिस्तान से या कहाँ से आ, साथ मिलता है, तो किस तरफ ये बात चल पड़ती है आगे, ये तो बात की बात है। लेकिन अभी वो जैसे यूं दिखता है कि जैसे वो नेगोशिएशन के मूड में हैं इस वीडियो क्लिप की हद तक। आखिर में अगरचे वो ये कहते हैं कि हमारे बहुत सारे लोग मारे जा चुके हैं, जो जाहिर है दो महीनों से बैठे हुए हैं, कोविड भी चल रहा है, सर्दियां भी हैं, बूढ़े लोग भी हैं, कई उसमें अपनी ज़िंदगी की बाजी भी खो बैठे, तो वो कहते हैं कि हम उन शहीदों को ऐसे तो नहीं भूलने देंगे, हम घर वापस नहीं जाएंगे बल्कि दिल्ली ही जाएंगे। खैर ये उनका पॉलिटिकल स्टेटमेंट है। लेकिन सिचुएशन बहुत इंटरेस्टिंग है कि इस बजट में भारत की सरकार ने एग्रीकल्चर सेक्टर और फार्मर्स के इश्यूज़ पे काफ़ी जोर दिया है। यकीनी तौर पर इस बात को पेश नज़र रखते हुए कि इस वक्त फार्मर्स बहरहाल बहुत सारे मुतालबात कर रहे हैं और गवर्नमेंट उनको लिवरेज देना चाह रही है। अब इन पर है फार्मर्स पर कि क्या ये भी अपनी जो एब्सोल्यूट ज़िद है उस पर अड़े रहेंगे या नेगोशिएशन में हमेशा गिव एंड टेक होता है, कुछ लेना पड़ता है, कुछ देना पड़ता है। इस बुनियाद पर बातचीत आगे चलेगी या नहीं चलेगी, जैसे जैसे ये स्टोरी आने वाले दिनों में डेवलप होती रहेगी मैं भी आपके साथ उसको इसी तरह पेश करता रहूँगा और अपनी कमेंट्री भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। बजट की बात हो रही है तो टोरंटो सिटी काउंसिल का भी बजट इत्तेफाक की बात है कि आज ही के रोज़ आया जब भारत का आया, अगरचे इसमें कोई मुमासलत नहीं है, सिर्फ एक ही मुमासलत है कि डेट एक है और बजट की वहाँ पे भी बात है, यहाँ पे भी बजट की बात है, मगर ये एक शहर का बजट है। टोरंटो कनाडा का सबसे बड़ा शहर है, उसका सिटी का जो बजट है वो इम्पॉर्टेंट है और ख़ासतौर पर कोविड की जो बहुत ज़्यादा होलनाकियाँ रही हैं 2020 की और अभी भी चल रही हैं, उसके कॉन्टेक्स्ट में ये बजट काफ़ी टफ है और उस बजट को टोरंटोनियंस, टोरंटो में बसने वाले लोग कैसे देखते हैं, उन पर कैसे असरअंदाज होता है, ये अभी डिबेट चलेगी, जूं जूं चलेगी, हम इस पर भी कुछ आने वाले दिनों में आपके साथ बातचीत लेकर आएंगे। जियो पॉलिटिक्स, ग्लोबल जियो पॉलिटिक्स के कॉन्टेक्स्ट में एक ऐसी खबर कल से पूरी दुनिया के मीडिया पर गर्दिश कर रही है, वो है बर्मा यानी म्यांमार पे जो एक तरह से, बल्कि एक तरह से नहीं, हर तरह से फौजी कू हुआ। 2011 से हम कह सकते हैं कि आंग सान सूकी जी की जो सरकार है, मुख्तलिफ फॉर्म्स में मिलिट्री के साथ उनका जो पावर शेयरिंग थी उसके साथ वो चल रही थी। ऑलरेडी जो बर्मा की मिलिट्री है वो उनका सो कॉल्ड नाम निहाद डेमोक्रेसी के दिनों में भी 25 परसेंट शेयर होता था। 25 परसेंट शेयर से मुराद उनकी ये थी कि हमारे पास मिनिस्ट्री डिफेंस भी रहे, इंटीरियर मिनिस्ट्री भी रहे, फॉरेन मिनिस्ट्री भी रहे। वही हाल जो पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में वो कहते तो नहीं है कि हमारे पास है, मगर प्रैक्टिकली उन्हीं के पास है, चाहे फ्रंट पे इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, कोई भी हो। म्यांमार में वो ऑफिशियली थे कि ये मिनिस्ट्रीज़ हमारे पास रहेंगी। अब उन्होंने कू कर दिया ये कह के कि अपोजिशन का ये कहना था कि इस इलेक्शन में जो रीसेंट इलेक्शन हुए हैं बहुत ज़्यादा जो है धांधली हुई है। हालांकि उस इलेक्शन में मिस जो आंग सान सूकी की पार्टी है वो कोई एटी परसेंट के करीब वोट्स लेकर कामयाब हुए थे, मगर लगता है कि मिलिट्री का जो पावर शेयरिंग का जो फार्मूला था इनके साथ वो फेल हो गया। उन्होंने फिर एक बार डायरेक्ट उस पर कब्ज़ा कर लिया ऑलमोस्ट दस वर्षों के बाद। 2011 के बाद एक बार फिर वहाँ की मिलिट्री बराह रास्त सामने आ गई है, कू कर दिया। जो मिस सूकी हैं उनको भी अरेस्ट कर लिया, इसके साथ साथ जो और भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको भी अरेस्ट कर लिया। और इस मौका पर अब अभी अभी थोड़ी देर पहले वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी मिस जैन साकी ने बातचीत की है वाइट हाउस में प्रेस रिपोर्टर्स के साथ, और उन्होंने अमेरिका का जो टफ पॉइंट ऑफ व्यू है वो दिया है। और बड़ी इंटरेस्टिंग इसमें कॉनोटेशन है। एक रिपोर्टर ने पूछा कि आप और प्रेसिडेंट बाइडन बार बार बर्मा क्यों कह रहे हैं, म्यांमार क्यों नहीं कहते? ये भी उन्होंने बात की है। हम ये वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करते हैं मिस जैन साकी वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी का।
Well, I think that's why uh, the pre- that was called out in the president's uh, comments. As you know, uh, we removed sanctions, the United States, I should say, removed sanctions on Burma over the past decade based on progress toward democracy. The reversal of that progress will necessitate an immediate review of our sanctions laws and authorities, followed by appropriate action. So that's why he called it out.
In regards to Myanmar, what, if any, efforts are being made to coordinate a response with allies such as Japan, EU, and Britain, And have you, has there been any contacts with China to discuss the situation?
Uh, <clears throat> well, um, we have had um, intensive consultations at multiple levels with allies um, and partners in the region and around the world. Um, I would expect many of those would come through the State Department, um, so I'd certainly uh, defer, refer to them for more specifics. Hans.
Yeah, if I could just follow Burma. In your statement last night when you said you might take action, you referred to it as Burma and Myanmar. Mm-hmm. And in the president's statement just now, he only uses Burma. Is that indicative of a formal shift of the United States government on how we are to refer to that Southeast Asian country?
Well, our official policy is that we say Burma, but use Myanmar as a courtesy in certain communications. Uh, so, for example, the embassy website refers to Burma, my, Myanmar, because they are by definition dealing with officials and the public. Uh, the State Department website uses Burma, Myanmar in some places and Burma in others.
So there's no official change. You last night used both, and the president goes four times with Burma. Was he meaning to be discourteous?
Uh, I, I don't think that's the conclusion you should draw. Uh, certainly, he is watching this closely, as is evidenced by his statement.
Very interesting. अभी अभी व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी रिपोर्टर्स को जवाब देते हुए इस पे ज़्यादा डिबेट चल रही है वहाँ पे कि इसका नाम बर्मा होना चाहिए या म्यांमार होना चाहिए। इस पे डिबेट कम है कि उस पर जो कू हुआ है उस पर क्या एक्शन लेना, उस पर तो मिस जैन साकी ने सिर्फ इतना ही कहा कि अभी हम रिव्यू कर रहे हैं और देखेंगे कि क्या करना है, रिवर्सल ऑफ सैंक्शंस होना है कि नहीं होना बर्मा पे। लेकिन इस पर ज़्यादा गुफ्तगू चल रही है कि प्रेसिडेंट जो बाइडन ने चार बार कहा है कि वो बर्मा ही कहेंगे और उन्होंने इंसिस्ट किया है कि वो उसको म्यांमार नहीं कहेंगे, बर्मा कहेंगे। और जब रिपोर्टर ने ये कहा कि आप ये बताइए कि क्या इस तरह कोई आप उसके साथ म्यांमार या बर्मा के साथ आप कोई एक तरह से डिमीनिंग सलूक कर रहे हैं, आ, कोई कर्टियस नहीं है आपका एटीट्यूड, तो इस पर उन्होंने कहा कि आप बात को इस तरह ना लें। लेकिन ऑफ कोर्स अगर वो बर्मा ही कहने पर इंसिस्ट कर रहे हैं तो ये एक अलग डिबेट है, इस पर फिर किसी दिन डिबेट करेंगे, क्योंकि इस कू के बाद म्यांमार या बर्मा दोबारा से रडार पे आ गया दुनिया के और ज़्यादा इस पर बहस होगी। और सवाल में ये भी पूछा गया उनसे कि चीन का जो रोल है इस कू में, जो बहरहाल चाइना इस मिलिट्री रजीम के पीछे है और चाइना का बर्मा में हमेशा से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा है, तो उस पर भी अभी Jen Psaki press secretary White House बातचीत को गोल कर गई, उन्होंने अवॉइड किया उसका जवाब देने के लिए। बहरहाल सिचुएशन काफ़ी गंभीर है और वहाँ पर जो डेमोक्रेसी का प्रोसेस थोड़ा बहुत चला था वो एक बार फिर डिरेल हो गया और सिचुएशन काफ़ी ख़राब है। अब हम थोड़ी सी आखिर में बातचीत करेंगे पाकिस्तान में, जहाँ पर अपेरेंटली डेमोक्रेसी नज़र आती है, अपेरेंटली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ही चला रही है, इंटीरियर मिनिस्ट्री, डिफेंस मिनिस्ट्री और इसके साथ साथ फॉरेन अफेयर्स की मिनिस्ट्री, मगर वहाँ की फ़ौजी जनता ही उसको कंट्रोल करती है। और उसी एनवायरनमेंट में इमरान खान साहब ने आज एक नए शो का ऐलान किया है कि आपका वज़ीर आज़म आपके साथ, जैसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का आता है मन की बात रेडियो पे, तो इसी तरह ये भी सवाल लिए कर लिया करेंगे। और ये भी ज़हन में रखें कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ भी इस तरह के शो किया करते थे, इवन प्रेसिडेंट जो फ़ौजी डिक्टेटर हुआ करते थे पाकिस्तान के मिस्टर ज़ियाउल हक, वो भी इस तरह के किया करते थे रेडियो शो या रेडियो ड्रामे। बहरहाल पाकिस्तान में इस वक्त जो सिचुएशन है वो काफ़ी गंभीर है। डेमोक्रेसी का प्रोसेस जैसा तैसा भी ऊपर से नज़र आता है, वो भी बहुत फ्रेजाइल, वो भी बहुत डामाडोल रहता है और उसके साथ साथ इकॉनमी बहुत बुरी तरह मुतासर है, सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं और लोगों में बेचैनी पाई जाती है, महंगाई बहुत है। इस एनवायरनमेंट में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म किस मुंह से आवाम को कह सकेंगे कि आपका वज़ीर आज़म आपके साथ, क्योंकि आज का वज़ीर आज़म तो आज की आवाम की जो जो मसाइल हैं उनको हल करने के सिलसिला में उनके साथ कहीं भी खड़ा ही नज़र नहीं आता। तो बहरहाल आने वाले दिनों में जूं जूं इमरान खान के ये रेडियो टॉक सामने आएंगे, हमारी कमेंट्री भी इसके साथ साथ सामने आएगी। आज का न्यूज़ टॉक Tahir Gora के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया। आप जानते हैं कि आप हमारी वेबसाइट पर जाकर डोनेट के बटन को दबाने के बाद PayPal और क्रेडिट कार्ड के ज़रिए 24/7 हमें डोनेट कर सकते हैं। और आपको ये भी मालूम है कि हमारे इसी यूट्यूब के चैनल पर डोनेट का बटन लगा हुआ है, अगर आप उसको क्लिक करेंगे तो वो भी आपको डोनेशन के पेज पर ले जाएगा। हम आपकी डोनेशन को ऑलवेज़ अप्रिशिएट करते हैं। हमने सुपर चैट का सिलसिला अभी कुछ हफ्तों के लिए रोका हुआ है, इसलिए कि आजकल हम अपना टीवी चैनल 24/7 लाइव वैसे ही आपके साथ शेयर कर रहे हैं। दुनिया के किसी हिस्से में हो, आप हमारा TAG TV 24/7 हमारे talk shows, news reports, news bulletins, analysis के साथ 24/7 देख सकते हैं। Thank you very much for watching TAG TV Bila Takalluf show with Tahir Gora.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.